हेलो एंड welcome दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Defence Point पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं Indian Coast Guard Navik GD और DB Exam के सेक्शन वन की तैयारी के लिए एक प्रैक्टिस सेट। दोस्तों इस प्रैक्टिस सेट में आप लोगों को जीके और रीजनिंग के क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, तो वीडियो जो है काफ़ी स्पेशल आप लोगों के लिए होने वाला है, तो इस वीडियो को पूरा जरूर से देखिएगा। लेकिन इससे पहले कि हम आज का ये वीडियो शुरू करें, अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब जरूर से कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आप लोगों को हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का ये वीडियो बिना किसी देरी के। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन आपको दिया गया है कि पाणिनि द्वारा रचित पुस्तक का नाम क्या है। ठीक है, तो देखिए पाणिनि द्वारा रचित पुस्तक जो है उसका नाम है अष्टाध्यायी। तो इस क्वेश्चन के लिए हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, अष्टाध्यायी। देखिए महत्वपूर्ण पुस्तकें और उनके लेखक से जो है आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आप लोग जो है इनको जरूर से पढ़ लीजिएगा क्योंकि एक मार्क्स का जो है क्वेश्चन यहाँ से आपके पूछा जाता है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अगला प्रश्न आपको दिया गया है कि वायु दाब को मापने के लिए कौन सा यंत्र प्रयोग में लाया जाता है। तो देखिए वायु दाब जो होता है यानी कि एयर प्रेशर, उसको मापने के लिए बैरोमीटर को यूज में लिया जाता है। तो इस क्वेश्चन के लिए हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, बैरोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया गया है कि किसी तरंग की प्रबलता उसके निम्नलिखित में से किसके अनुपात में होती है। ठीक है, तो देखिए जब भी कोई भी तरंग होती है यानी कि वेव, उसकी जो प्रबलता होती है उसके आयाम के वर्ग के अनुपात में होती है। ठीक है, आयाम का वर्ग। तो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, आयाम के वर्ग के अनुपात में होती है किसी भी तरंग की प्रबलता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया गया है कि राष्ट्रपति किसके परामर्श से संसद के सभी सत्र आयोजित और स्थगित करते हैं। ठीक है, तो देखिए संसद के जो भी सत्र चलते हैं वो प्रधानमंत्री की परामर्श करके राष्ट्रपति जो है उनको आयोजित करते हैं या फिर स्थगित करते हैं। ठीक है, तो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, प्रधानमंत्री या फिर prime minister of India. Next question आपको दिया गया है कि निम्नलिखित में से किसका प्रयोग करके ऊष्मीय विद्युत पैदा की जा सकती है। ठीक है, ऊष्मीय विद्युत, तो देखिए कोयला, प्राकृतिक गैस और पेट्रोलियम, इनका उपयोग करके जो है ऊष्मीय विद्युत पैदा की जा सकती है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, कोयला, प्राकृतिक गैस और पेट्रोलियम। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया गया है कि जब लोहे पर जंग लगता है तो उसके वजन में क्या परिवर्तन आता है। ठीक है, तो देखिए जब भी जो है लोहे पर जंग लग जाता है तो उसका भार जो होता है वो बढ़ जाता है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, बढ़ता है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अगला प्रश्न आपको दिया गया है कि लेडी रतन टाटा ट्रॉफी जो है किस खेल से संबंधित है। ये क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर्स में आ चुका है, ध्यान में रखिएगा। देखिए लेडी रतन टाटा ट्रॉफी जो है वो आपके हॉकी खेल से रिलेटेड है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, हॉकी।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया गया है कि वायुमंडल में आर्द्रता मापने के लिए प्रयुक्त यंत्र कौन सा होता है। ठीक है, तो देखिए वायुमंडल में जो आर्द्रता मापी जाती है वो हाइग्रोमीटर के द्वारा मापी जाती है। तो इस क्वेश्चन के लिए हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार हाइग्रोमीटर। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन आपको दिया गया है कि दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द, अक्षरों या फिर संख्या को चुनिए। ठीक है, तो देखिए जिस प्रकार पक्षी जो है वो वायु में उड़ता है, ठीक इसी प्रकार पानी में जो है क्या होता है। ठीक है, तो ये आपसे पूछा गया है। तो देखिए पक्षी जो वायु में उड़ते हैं ठीक उसी प्रकार मछली जो होती है वो पानी में तैरती है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक मछली। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। तो देखिए इस क्वेश्चन में जो है आपको यहाँ पर बेमेल ऑप्शन को अलग करना है कि यहाँ पर जो है कौन सा बेमेल ऑप्शन आपको यहाँ पे दिया गया है। तो देखिए ऑप्शन नंबर चार जो है यहाँ पर बेमेल हो जाएगा। किस प्रकार, तो देखिए अगर मैं पाँच और एक को ऐड करूँ तो मुझे मिलता है सिक्स। ठीक है, ठीक इसी प्रकार अगर मैं तीन और पाँच को ऐड करता हूँ तो मुझे मिलता है एट, और मैं फोर और टू को ऐड करूँ तो मुझे मिलता है सिक्स, लेकिन अगर मैं सिक्स और थ्री को ऐड करता हूँ तो मुझे मिलता है नाइन। देखिए ये तीनों जो है वो सम संख्याएँ हैं, लेकिन ये जो है विषम संख्या है। तो हमारा ऑप्शन नंबर चार जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि यदि एम और टी का संबंध जो है वो जे डब्ल्यू के साथ में हो तो आर पी का संबंध जो है किसके साथ में होगा। तो हमें सबसे पहले ये पता करना है कि यहाँ पर जो एम और टी है इनका संबंध जे और डब्ल्यू के साथ में किस प्रकार है। तो देखिए अगर मैं एम से जे तक जाता हूँ तो मुझे माइनस थ्री अल्फ़ाबेट होता है। ठीक है, ठीक इसी प्रकार अगर टी से डब्ल्यू तक जाएँ तो प्लस थ्री अल्फ़ाबेट इंक्रीज होते हैं। तो ठीक इसी प्रकार जो है आर और पी के साथ में हम करेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने लिख लिया आर और पी। अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले हम करेंगे माइनस थ्री। ठीक है, तो आर में से माइनस थ्री हो जाएगा तो हमें मिलेगा यहाँ पे ओ। ठीक है, और ठीक इसी प्रकार पी से जो है यहाँ पर प्लस थ्री करेंगे तो देखिए पी क्यू आर, तो यहाँ पे आ जाएगा एस। ठीक है, तो हमारा करेक्ट आंसर होगा option number B O S. तो ओ एस जो है आपको ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन जिसमें आपको बोला गया है कि find out the odd word, letter, number और number pair from the given alternatives. ठीक है, यानी कि आपको ऑप्शन देख के जो है ओड नंबर को सिलेक्ट करना है कि कौन सा जो है यहाँ पर ओड नंबर या फिर ओड पेयर दिया गया है। तो देखिए ऑप्शन नंबर एक को आप सबसे पहले देखिए, अगर मैं लास्ट के दो डिजिट को जो है इंटू करता हूँ तो मुझे पहले के दो डिजिट मिलते हैं। जैसे कि आठ और सात को मैंने इंटू किया तो मुझे जो है पहले के दो डिजिट मिल गए फिफ्टी सिक्स। ठीक है, ठीक इसी प्रकार मैं जो है दूसरे ऑप्शन में करता हूँ, सिक्स और सेवन को इंटू करता हूँ तो मुझे मिलता है फोर्टी टू। ठीक है, तीसरे ऑप्शन में देखिए अगर मैं एट और नाइन को इंटू करता हूँ तो मुझे मिलता है सेवेंटी टू। ठीक है, जबकि मुझे मिलना चाहिए था फिफ्टी सेवन। तो ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पर रॉन्ग हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर होगा option number C five seven eight nine. I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
तो अगला क्वेश्चन जिसमें आपको बोला गया है कि गुड्स, शिप और ट्रक, इन तीनों के बीच में जो है आपको वेन डायग्राम बता के बताना है कि किस टाइप का जो है इनके बीच में वेन डायग्राम बनेगा। तो देखिए यहाँ पे जो है मैंने आपको ऑप्शंस इसलिए प्रोवाइड नहीं करवाए ताकि मैं आप लोगों को यहाँ पे समझा सकूँ, ठीक है। तो देखिए अगर आपको गुड्स, शिप्स और ट्रक के बीच में जो है वेन डायग्राम बनाना हो तो किस प्रकार हम बनाएंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे मान लिया गुड्स। गुड्स के बारे में हम सभी जानते हैं, हिंदी में जो इसको सामान कहा जाता है, ठीक है। तो देखिए सामान जो है वो शिप के द्वारा भी ले जाया जाता है और ट्रक के द्वारा भी कैरी किया जाता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हो जाएगा शिप, ठीक है, क्योंकि सामान जो है वो शिप के द्वारा भी ले जाया जाता है, और यहाँ पे मैंने बना लिया ट्रक, क्योंकि सामान जो है वो ट्रक के द्वारा भी कैरी किया जाता है। तो ये हो जाएगा गुड्स, ठीक है, ये हो जाएगा शिप और ये हो जाएगा ट्रक, ठीक है। यानी कि इन तीनों के बीच में जो है अगर आपसे वेन डायग्राम पूछा जाएगा, ठीक है, तो इस प्रकार से जो है वेन डायग्राम आपको देखने को मिलेगा। तो जो भी आपको इस टाइप की आकृति ऑप्शंस में देखने को मिले तो वो जो है हमारे लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जिसमें आपको एक सीरीज दी गई है six eight five nine five eight three two और उसके बाद में जो आपको एक क्वेश्चन मार्क दिया गया है और उसके बाद सीरीज़ को कंटिन्यू किया गया है फोर जीरो नाइन सिक्स। तो आपको ये बताना है कि इस क्वेश्चन मार्क की जगह पे जो है कौन सा नंबर यहाँ पे आएगा। तो देखिए सबसे पहले बात करते हैं सिक्स एट फाइव नाइन की, ये जो है किस प्रकार यहाँ पे आएगा। तो देखिए अगर मैं नाइनटीन को तीन टाइम इंटू करूँ, nineteen into nineteen into nineteen, तो मुझे यहाँ पे मिलेगा सिक्स एट फाइव नाइन, ठीक है। थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है। तो देखिए सिक्स एट फाइव नाइन यहाँ पे मिल गया, ठीक है। ठीक इसी प्रकार अगर मैं यहाँ पे eighteen into eighteen into eighteen करता हूँ, एटीन को मतलब कि तीन टाइम मल्टीप्लाई करता हूँ, तो मुझे मिल जाएगा फाइव एट थ्री टू, ठीक है। तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पे मैं अगर seventeen into seventeen into seventeen करूँगा तो मुझे नेक्स्ट नंबर मिलेगा, ठीक है। तो देखिए सेवनटीन इंटू सेवनटीन और इंटू सेवनटीन अगर किया जाए तो हमें मिलता है फोर नाइन वन थ्री, ठीक है। तो फोर नाइन वन थ्री जो है हमारे लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फोर नाइन वन थ्री जो है आपको ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो है आपके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। I hope आप लोगों को पैटर्न समझ आ गया होगा क्वेश्चन किस किस टाइप से जो हमने यहाँ पे। तो देखिए आज के इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन आपको दिया गया है, a series is given with one term missing, ठीक है। Choose the correct alternative from the given ones that will complete the series, ठीक है। यानी कि आपको जो है नीचे एक सीरीज दी गई है, उसमें एक जो है टर्म मिसिंग की गई है, यानी कि आपको जो है क्वेश्चन मार्क जो दिया गया है इसकी जगह पे पता करना है कि ऑप्शंस में से कौन सा जो है यहाँ पर आएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर आपको सीरीज क्या गई दी गई है, A B F G के एल पी क्यू, ठीक है। तो देखिए आगे कौन सा आएगा टर्म ये आपको बताना है। तो देखिए यहाँ पे हुआ क्या है, अगर मैं ए से एफ तक जाऊँ तो यहाँ पर देखिए प्लस फाइव अल्फ़ाबेट इंक्रीज होते हैं, ठीक है ना। ठीक इसी प्रकार अगर मैं बी से जी तक जाता हूँ तो मुझे यहाँ पर प्लस फाइव अल्फ़ाबेट इंक्रीज होते हैं। तो यहाँ पे भी देखिए एफ से के तक जाने पर जो है प्लस फाइव अल्फ़ाबेट इंक्रीज हो रहे हैं और जी से एल तक जाने पर भी जो है प्लस फाइव अल्फ़ाबेट इंक्रीज हो रहे हैं और के से जो है पी तक जाने पर भी प्लस फाइव और एल से क्यू तक जाने पर भी जो है प्लस फाइव अल्फ़ाबेट इंक्रीज होते हैं। तो मैं पैटर्न समझ आ गया। तो नेक्स्ट क्या आ जाएगा, पी से जो है प्लस फाइव हम जब जाएंगे तो हमें मिलेगा यू, ठीक है। और देखिए क्यू से जो है अगर हम प्लस फाइव करेंगे तो हमें मिल जाएगा वी, ठीक है। तो देखिए यू वी जो है हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। यू वी जो है आपको ऑप्शन नंबर दो में दिया हुआ है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B U V. हुआ क्या है, यहाँ पर जो है सीरीज में प्लस फाइव की सीरीज चल रही है, ठीक है। आई होप आप लोगों को सारे क्वेश्चंस जो है वो समझ आ गए होंगे और आप लोगों को वीडियो जो है काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। तो इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक जरूर से करना है और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना, क्योंकि इस चैनल पर जो है आपको Indian Coast Guard Navik GD और DB Exam के रिगार्डिंग सभी अपडेट्स दिए जाते हैं और साथ ही उनकी तैयारी करवाई जाती है। और हाँ दोस्तों, अगर आप लोगों को इन क्वेश्चंस की पीडीएफ चाहिए तो आप लोग Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, उसकी लिंक जो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। इसके अलावा आप लोग जो है यूज़र नेम से भी सर्च कर सकते हो Telegram पर जा करके at the rate navy M R exam, आप लोगों को जो है हमारा Telegram ग्रुप मिल जाएगा, आप उसको ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे जो है आपको सारी पीडीएफ्स मिल जाएगी। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।